नमस्कार दोस्तों, raj singh nursery में आपका स्वागत है। दोस्तों आप कैसे हैं? आप सभी ठीक होंगे और अगर आप प्रकृति से जुड़े हैं तो बहुत ही खुश और स्वस्थ होंगे, खुशहाल होंगे दोस्तों। दोस्तों दोस्तों पीहू ने पीहू ने बाय किया, नमस्कार किया और ये देखिए, चलिए अब काम की बात करते हैं। और ये इसको जमाई आ रही है, ये सोएगी, देखो वाह। <laughs> गुड गुड गुड।
यहाँ यहाँ बोलो बाय, जोर से बोलो बाय।
दोस्तों आज हम आपको ना सीजन के फ्लावर जो कच्चे प्लांट है ना, जो आप नर्सरियों से लेके आते हो, अगर आप पौध लगाना चाहते हैं या बने बनाए पौधे लगाना चाहते हैं और अगर आपने बीज अपने घर में डाल के पौध बना रखी है तो उसको कैसे लगाएं और उसमें क्या सावधानी बरतें और आपके पौधे खराब ना हों, उसके लिए मैं आपको थोड़ा नॉलेज दूंगा। आप इसको वीडियो को देखिए और इसको अपने बगीचे में लागू करिए तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आपके पौधे ना टिकाऊ और मजबूत बनेंगे कम खर्चे में भी, और पौध जो आप बाहर से लेके आते हो वो मरेगी भी नहीं। देखिए दोस्तों, और क्या दोस्तों आपने, आप लोगों ने Lavender का पौधा लगा रखा है? Lavender, इस टाइम Lavender का पौधा बहुत शानदार बन रहा होगा। मीठी मीठी गर्मी है, मीठी मीठी सर्दी है, इस मौसम में दोस्तों Lavender का पौधा बहुत शानदार बनता है, चाहे फूल वाला हो चाहे ये पत्ते वाला हो। ये देखिए कितना शानदार बन रहा है। और ये हमारी थैलियों में ये सेरेमिक का गमला ब्लैक वाला, इसमें देखिए कितना बढ़िया बन गया है। तो आप आपके घर में ये है ना, इसको ज़्यादा खाद की जरूरत नहीं, मिट्टी सूखे पानी गोबर की खाद में इसकी मिट्टी बनाना। और अगर आप इसके नए पौधे बनाना चाहते हो तो फरवरी के पहले हफ्ते में इसकी एक एक ब्रांच तोड़ तोड़ के लगा देना, सारी कलम लग जाएगी, संख्या भी बढ़ेगी और हमारा पौधा जो बचेगा फुटाव लेके बहुत शानदार बनेगा। अगर आपने Lavender का पौधा लगा रखा है तो आप प्लीज़ इसको मिट्टी सूखे पानी दें और धूप में रखें और ये बहुत शानदार चलेगा अब सर्दियों में। धीरे धीरे तेज जनवरी में ये पत्ते छोड़ना शुरू कर देगा, फरवरी में पत्ते आने से पहले आप इसकी कटिंग लगाइए और नया पौधा तैयार करिए। तो Lavender के पौधे की आप ऐसे रक्षा कर सकते हैं। और दोस्तों ये देखिए, हम बार बार क्यों कहते हैं आपको गोबर की खाद डालिए, गोबर की खाद डालिए। दोस्तों गोबर की खाद जैसी कोई भी खाद नहीं है। गोबर की खाद पौधों के लिए रामबाण है। इधर उधर की चीज ना करके गोबर की खाद डालोगे ना, गोबर की खाद बगैर कुछ नहीं है।
जब हमारे पशु पशु घास फूस खाते हैं और वहीं गोबर करते हैं, जंगलों में पेड़ों के पत्ते वगैरह खाते हैं, वही वो कंपोस्ट बन जाता है और उसी से हमारे पौधे दोबारा हरे भरे होते हैं। तो इसीलिए कहते हैं कि खेती के लिए गोबर की खाद बहुत ही लाभकारी है, क्योंकि वो कहते हैं ना मिट्टी में मिट्टी मिल गई, तो ये पत्ते खाए, उनका जीवन चला, उनका भोजन बना, उन्होंने ये गोबर किया तो उसका खाद बना, पौधों को दोबारा भोजन, यानी चक्कर, चक्कर ये प्रकृति का चक्कर है। तो इसलिए कहते हैं गोबर गोबर गोबर, गोबर की खाद जैसी कोई खाद नहीं। और गोबर का रिजल्ट मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए। और हम दोस्तों हमारे हर पौधे में गोबर की खाद यूज करते हैं और कुछ नहीं डालते। और आप भी करिए, आपको नेचुरल सब्जी वगैरह मिलेगी, आपके फल भी नेचुरल मिलेंगे, कम मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। केमिकल से हमें ज़्यादा मात्रा में तो मिल जाते हैं, मगर ज़्यादा खाने से तो पेट में भी दर्द हो जाता है और वो नुकसान भी करते हैं हमारे शरीर को। तो आप नेचुरल काम करोगे तो गोबर की खाद यूज करिए दोस्तों, आपका बगीचा हरा भरा रहेगा और आपका स्वास्थ्य भी सही रहेगा। और ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो मेरी मिर्च की पौध रखी है ना, ये देखिए आप देख सकते हैं सब में फूल आ जाता है, फल बनता है वही बिक जाता है। और देखिए इनमें बढ़ने लग रही है खूब। और ये देखिए ये थैली क्या है, एक थैली उठा के दिखाता हूँ मैं, देख रहे हो, इस थैली में हमने यही गोबर की खाद से मिट्टी बना के और इसी में भर रखी। कितनी मिट्टी होगी दोस्तों इसमें, सौ डेढ़ सौ ग्राम। मैंने इसको किसी केमिकल का स्प्रे नहीं मारा कि ऐसे स्प्रे मारेंगे तो सुबह गुच्छे लग जाएंगे। ये नेचुरल मिर्च लगी है, देख रहे हो आप, पत्ते सूख के झड़ने लग रहे हैं, इसमें दोबारा फुटाव बनेगा। और आप देख सकते हैं इतने तो पत्ते हैं और इतनी मिर्च लगी हुई है। देखो चार ये लगी हैं और चार पांच ये लगी हैं और अब इसमें फुटाव आ जाएगा। तो आप गोबर की खाद से अच्छी फसल ले सकते हैं, शरीर के लिए भी लाभकारी। और देखिए फूल आते हैं और बिकती रहती है। देखिए अब ये देखिए मैं दिखाता हूँ आपको गोबर की खाद को आप दोस्तों कमज़ोर मत समझना। ये देखिए, ये देखिए, ये सूरजमुखी वैरायटी की मिर्च है, बहुत तीखी होती है ये। तो आप गोबर की खाद से ऐसे अपने बगीचे को बना सकते हो। और कोई भी सब्जी वगैरह लगाते हो ना तो आप ये गोबर की खाद डालिए और गोबर की खाद ऐसे डालिए। देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, काली गली सड़ी बिल्कुल कच्ची नहीं डाले बिल्कुल। आप ये डालोगे ना तो आपका जो बगीचा है ना हरा भरा रहेगा। जो भी आप फल फूल सब्जी के पौधे लगाओगे ना आपको आसानी से जो चीज़ चाहिए वो मिलेगी और आपकी मिट्टी भी नरम रहेगी, पानी की भी मात्रा कम चाहिए उसमें और आपका स्वास्थ्य भी सही रहेगा। और ये देखिए, देख रहे हो छोटी छोटी थैलियों में कितना फूल आ गया है और आप ऐसे कर सकते हैं। और चलिए दोस्तों अब हम शुरू करते हैं पौध लगाना। अगर आपने पौध लगा रखी है तो आप उसको कैसे लगा सकते हैं, ये, ये देखिए मैं एक लकड़ी ले लेता हूँ छोटी दोस्तों। ये देखिए ये देखिए, और ये देखिए हमारे आलू कैसे ग्रोथ करने लग रहे हैं, देख रहे हो कितना शानदार चल रहे हैं, देख रहे हो। ये भी वही गोबर की खाद में है। और ये जब निकलेंगे, ये बनाएंगे ना, हम आपको एक एक चीज दिखाएंगे। देखो ये यहाँ तक आ गया है और इसमें थोड़ा देरी हो रही है, मगर इसमें भी निकलने लग गए हैं, देख रहे हो। तो आप गोबर की खाद को कभी भी कमज़ोर ना समझें। नेचुरल खाद, नेचुरल खाना, आपके पौधे अच्छे चलेंगे और हरे भरे रहेंगे। और चलिए अब दोस्तों, अगर आपने पौध लगा रखी है ना, तो उसको कैसे लगाएं, और पौध लगाने का बहुत ही अच्छा समय शुरू हो गया है अभी। अब आपके पौधे नहीं मरेंगे, नहीं तो फिर देर हो जाएगी। आप देखिए, सबसे पहले यही गोबर की गली सड़ी खाद हमने इनमें भर रखी है, देख रहे हो। मैं हर क्यारी के पास एक एक थैली रख रखी है, ऐसे थैली भरिए आप तो गमला भरिए, हम थैली भरेंगे नर्सरियों में, क्योंकि हमने इसको सेल करना है, आपने स्थायी लगाना है। ये देखिए, ये वही मिट्टी है और इसमें ऐसा करेंगे हम, देखिए सबसे पहले मैं आइस प्लांट की पौध लगा के दिखाऊंगा। आप कहोगे छोटी पौध है, आइस प्लांट की जितनी छोटी पौध लगाओगे ना वो बहुत अच्छा रहेगा। और जब आप छोटी पौध लगाते हो ना, तो पहले थैली या गमले में पानी भर लिया करो। देखिए ऐसे ये, ये पानी भरेंगे, अभी देखना, छोटी पौध लगाते हो पहले पानी भरिए। ये अब हम एक आइस प्लांट की पौध निकालेंगे। ये हमारी आइस प्लांट है, देखिए ये देखिए, आप देख रहे हो, ये देखो कितनी शानदार जड़ है इसमें। और इसको मैं लगाऊंगा और इसको मैं यहीं रखे रहने दूंगा और धीरे धीरे ग्रोथ करेगा। आइस प्लांट की आप बड़ी पौध लगाते हो ना तो टेढ़ी गिर जाती है। आप छोटी पौध यानी चार या छह पत्ते आने के बाद पहले गमले में पानी डालें और फिर आप इसको लगाएं, दोबारा पानी ना डालें। ये देखिए मिट्टी से पानी सोख लिया और थैली में नीचे भी निकले आया है, देख रहे हो आप। अब हम दो मिनट रुकेंगे और फिर ये पौधा लगाएंगे और फिर इसमें पानी नहीं देंगे। ये देखिए ऐसे एक लकड़ी से आप ऐसे सुराख करिए और ये आइस प्लांट के पौधे को ऐसे रखिए, जरा सा इसको ऐसे दबाइए, ये ये बस। आपने अब इसको पानी नहीं देना है, मिट्टी सूख के जब पानी देना है। आप ऐसे आइस प्लांट का पौधा लगा सकते हैं। और ये देखिए धीरे धीरे इसमें इस थैली में भर जाएगा। और आप अगर आप 10 इंची गमले में लगाते हो तो ये छोटी छोटी तीन पौध लगाना, आपका गमला भर जाएगा। और हमने इसमें एक क्यों लगा, क्योंकि ये हेल्दी बन जाएगा। और जब आप थैली लेके आते हो लगी लगाई तो 10 इंची गमले में एक ही थैली लगाना, बहुत शानदार फूल देता है इस प्लांट। इसमें हमारा आइस प्लांट भी है, इधर से ननेरिया उगने लग गया है, उधर थोड़ा पिटोनिया था।
अभी बहुत कम रह गया उसमें। और चलिए दूसरा पौधा लगाते हैं। पानी की बाल्टी हमने साथ में ले लिए क्योंकि हम साथ साथ पानी लगाएँगे। ये देखिए, ये हमारी टिमारपोटिया की पौध लगी हुई है, बहुत शानदार बन गई है और हमने लगा भी दिया है बहुत, और आज हम लगा लगा के दिखा रहे हैं आपको। यही थैली ली हमने, देखिए कितनी हल्की मिट्टी है, कितनी हल्की मिट्टी देख रहे हो। सबसे पहले हम पौधा उठाएँगे। अगर आपकी मिट्टी सूखी है तो आप किसी चीज़ का सहारा लें, अगर मिट्टी गीली है तो पौध को आप ऐसे पकड़ें। देखिए ये ये पौधा हमें, ये देख रहे हो, ये ऐसे नीचे से पकड़िए, ऐसे आसानी से आप निकाल सकते हैं। देख रहे हो, ऐसे पौधे निकालिए, उसको ऐसे पकड़िए, लकड़ी से उसमें बड़ी पौध हो जाती है ना, तो उसको आप आस, आसानी से ऐसे लगा सकते हैं। ये देखिए, छोटी पौध को पहले पानी डाल के लगाएँ, बड़ी पौध को पानी बाद में लगाएँ। देखिए जैसे अब डाल, देखिए ये देखिए, टिमारपोटिया का पौधा बहुत अच्छा है। दस इंची गमले में आप एक पौधा लगाइए, पूरी बुश बन जाती है। जैसे इसकी इतनी हाइट आ जाती है तो थोड़ा आप इसकी बीच से ट्रिमिंग कर दें और भी फुटाव आ जाएँगे और ये बहुत सुंदर फूल देगा और अप्रैल तक फूल देता है। वाइट वाइट और बीच में ब्लू ब्लू आपके बगीचे की शोभा बढ़ाएगा, फूलों से भरा रहता है। और ये देखिए, इसको आप सभी जानते हैं, ये तीसरी थैली हमने ये ली, देख रहे हो, ये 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 नस्टेशियम, नस्टेशियम का पौधा हम निकालेंगे अभी, और ये भी आसानी से लग सकता है। और ये देखिए ऐसे निकालेंगे हम पौधों को। आप इसका डायरेक्ट बीज भी डाल सकते हैं गमले में, और ये बिल्कुल एक बार ऐसे पड़ा रहता है ना तो आसानी से अगले साल भी निकल जाता है। ये नस्टेशियम की एक पौध निकाली, ये देखिए, और इसको ऐसे पानी डालिए। इसका जब पौधा चल पड़ता है, पत्ते इसके बड़े बड़े हो जाते हैं, तो आप इसके प्लीज पत्ते तोड़ दिया करो। जितने पत्ते तोड़ोगे ना उतना फूल ज़्यादा आएगा, और पत्ते रहेंगे तो फूल कम आएगा। और पत्ते तोड़ने के बाद इसका फूल दिखाई देगा तो आपको अच्छा फूल आएगा। और ये देखिए, ये होली होक, ये पिंक वाला होली होक है, इसको सिंगल होली होक भी बोलते हैं। पिंक पिंक फूलों से भर जाता है, मई तक पौधा चलता है, बहुत शानदार है। दस इंची गमले में एक पौधा लगाएँ, इसको ज़्यादा भी खाद की जरूरत नहीं है। यही गोबर की गली सड़ी खाद, और पहले मिट्टी बना लोगे ना, दोबारा इसमें कोई खाद डालने की जरूरत नहीं है, आसानी से चलेगा ये। इसको आप ऐसे लगा सकते हैं। और चलिए, ये डबल होली ओक, इसके लिए भी दस इंची गमला ठीक है। अगर बारह इंची में लगा देते तो बहुत बढ़िया रहता है, इसकी हाइट रहती है और बहुत शानदार फूल आता है। इसको आप ऐसे लगाइए, इसकी इसकी हाइट बढ़ती है, काफ़ी बड़ा हो जाता है। ये बारह इंची गमले में लगाऊँगा ना, बहुत बढ़िया रहेगा। ऐसे ऐसे लगाइए पौधे।
ये एलिसम, सफ़ेद एलिसम है ये। सबसे पहले फूल देता है और सबसे देर तक चलता है। इसके फूल में बहुत खुशबू है और आपके बगीचे की शोभा बढ़ाएगा। एक पौधा, छोटा पौधा है, एक पौधा दस बारह इंची गमले को पूरा भर देगा। बहुत बढ़िया बुश बनती है। आप इसको टोकरी में भी लगा सकते हैं और इसके फूल कभी ख़त्म नहीं होते अप्रैल मई तक। खुशबू देते हैं इसके फूल बहुत सुंदर। आप इसको टोकरी और गमले में दोनों जगह लगा सकते हैं। और ये देखिए, इसमें लगाएँगे हम सननेरिया। ये देखिए, मिट्टी को साफ किया, बढ़िया किया, दबाया और ये सननेरिया का पौधा निकाला। ये देखिए, इसको ऐसे लगाया। इन पौधों को आपने ज़्यादा खाद वगैरह नहीं डालना है, डीएपी यूरिया जिंक पोटास से बचाइए इनको। ये नॉर्मल मिट्टी में फूल दे देंगे। और ये देखिए, ये करंडोला का पौधा निकालेंगे हम, छोटा पौधा निकाला है, देख रहे हो, ये बहुत सुंदर फूल देता है। सबसे पहले ये भी फूल देता है और देर तक चलता है। दस इंची गमले में एक पौधा लगाएँ, वही काफ़ी है और खूब फैल जाता है, बुश बन जाती है अच्छी और फूल बहुत सुंदर आता है। इसको ऐसे लगाइए। और ये चलिए, ये देसी गेंदा, हजारा गेंदा, आप इसको ऐसे लगाइए। इसका फूल हाइब्रिड को भी फैल करता है और अप्रैल मई तक चलता रहता है। ये बारह इंची गमले में लगाओगे ना, बहुत अच्छी बुश बन जाएगी और दस इंची में लगाओगे तो भी बढ़िया बुश बन जाएगी। इसको ज़्यादा कोई खाद की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल मिट्टी में खूब चलेगा। और ये देखिए, ये स्टॉक, ये स्टॉक है, डबल वाला है, ये बहुत सुंदर फूल देता है। पिंक है, वाइट है, रेड है, इसमें बहुत वैरायटी है। और ये देखिए पौधा हमारे पास काफ़ी है। और ये देखिए इसमें लगाएँगे एक पौधा, ये लगा दिया। ये हाइब्रिड स्टॉक है, इसको ऐसे लगाइए, ये पानी दे दिया। और आइए चलिए, ये देखिए, ये बबूना, बबूना का पौधा सफ़ेद और येलो कलर का। ये देखिए, एक गमले में एक ही पौधा लगा दो, तीन चार फुट की हाइट ले लेगा, खूब फूलों से भर जाएगा। इसके फूल में थोड़ी खुशबू ज़्यादा है, खुशबू कम है, हाइट ज़्यादा लेता है, फूल ज़्यादा देता है। ये भी बगीचे की शोभा बढ़ाता है। और जहाँ ज़्यादा एरिया है तो आप इसको वहाँ लगाइए, बहुत बढ़िया चलेगा। और ये देखिए इधर, ये जाफरी गेंदा, ये जाफरी गेंदा दो कलर का होता है, ये पिंक, दो रेड और येलो। ये देखिए, एक गमले में एक ही पौधा लगाइए, आसानी से चलेगा। ये देखिए, ये सारी जाफरी है। और ये ब्रोकली है, इसको हम ज़मीन में लगाएँगे। और ये देखिए वैजयंती का पौधा कितना, कितने मोती आ गए हैं, बहुत शानदार है। ये जब पक जाएँगे इनको उतार लेंगे, पौधा हमारा परमानेंट पड़ा रहेगा।
और चलिए इसको पानी दे देते हैं। बस दोस्तों और नहीं बताएंगे, थैलियाँ उधर मैंने और भी रखी रख रखी हैं और वीडियो लंबी हो जाएगी। और ये देखिए इधर हमने पेंजी वगैरह लगा रखी है, ये हमने एक हफ्ता पहले लगाए थे और आज फिर लगाएंगे, जो खाली थैलियाँ रखी ना। और आप भी अभी आसानी से इन पौध की, इस पौधे की तैयारी करिए, आपके बगीचे में फूल अच्छे खिलेंगे और समय बहुत ही बेहतरीन हो गया है, खिले खिलाए ले, ले सकते हो। और अगर आप पौध बना के लगाओगे ना तो आपको और भी आनंद आएगा। जब आप मिट्टी बनाते हो गोबर की खाद पक्का डालिए, और जब आप गोबर की खाद बना लेते हो ना गमले में या थैली में या ग्रो बैग में, तो फिर अप्रैल तक इनको खाद नहीं डालना, इनको कुछ नहीं डालना, बगैर केमिकल के ये आपके गमलों को ऐसे भर देंगे और आपके मन को खुशी मिलेगी कि सस्ते में हमारे को कितने और अच्छे और शानदार फूल मिले। और एक बार ऐसे करके देखिए, और अब इनमें कुछ नहीं मारेंगे, स्प्रे वगैरह वो डीएपी भी भूल जाओ, यही थैलियों में फूल भरेंगे जब हम आपको दिखाएंगे। और आप भी अपने घर में लगाओगे तो देखोगे ऐसे फूल आप लगा सकते हैं। आप सीजन के फूलों की तैयारी करिए, अपने बगीचे को हरा भरा और फूलों से सजाइए। नमस्कार, जय हिंद।